हाय फ्रेंड्स, मेरे यूट्यूब चैनल gharelu nuskhe asardar upay में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको पतले आईब्रोज को घना बनाने का, साथ ही उन्हें काला बनाने का, और इसके अलावा अगर आपके आंखों की पलकें भी पतली हैं, बारीक हैं और छोटी हैं तो ये नुस्खा उसे भी लंबा, घना और काला बनाएगा, जिससे आपकी खूबसूरती कई गुना ज्यादा बढ़ जाएगी। लेकिन इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, आप मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल बटन को जरूर क्लिक कर ले, जिससे मेरे आने वाले नए वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा और आप आगे भी मेरे नए वीडियोस को देख पाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिनके आईब्रोज पतले होते हैं, साथ ही वो काले नहीं होते हैं। इसके अलावा आंखों की पलकें भी छोटी और बारीक होती हैं। मैं जो नुस्खा बता रही हूँ, इस नुस्खे के इस्तेमाल से आपकी समस्या का समाधान हो जाएगा। आपके आईब्रोज बहुत ही ज्यादा खूबसूरत होंगे, साथ ही आपके पलकें भी काफी लंबी, घनी और खूबसूरत हो जाएगी। इसके लिए सबसे पहले आपको लेना होगा कोकोनट ऑयल यानी कि नारियल का तेल। आपको आधा चम्मच नारियल का तेल लेना है। नारियल का तेल हेयर ग्रोथ के लिए बहुत ही अच्छा होता है, साथ ही यह बालों को घना भी बनाता है और काला भी बनाता है। अब इसमें आपको मिक्स कर लेना है जैतून का तेल। जैतून का तेल अगर आपके पास ना हो तो इसकी जगह पर आप बादाम का तेल भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें आपको आधा चम्मच जैतून का तेल इस्तेमाल करना है। जैतून के तेल के इस्तेमाल से बालों की ग्रोथ होती है। इसमें भरपूर मात्रा में विटामिन ई होता है, जिससे हेयर ग्रोथ तेज होते हैं। साथ ही यह बालों को घना भी बनाता है, जिससे आपके आईब्रो घने होंगे और काले भी होंगे। इसके बाद आपको इसमें मिक्स कर लेना है विटामिन ई कैप्सूल। ये मार्केट में आपको आसानी से मिल जाएगा। विटामिन ई कैप्सूल के इस्तेमाल से आपके बाल काफी लंबे होंगे, आईब्रोज घने होंगे और काले भी होंगे। अब इन सारी चीजों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद आपको इसका इस्तेमाल करना है। इसकी थोड़ी सी मात्रा लेके रात में आपको इसकी थोड़ी सी मात्रा लेनी है और अपने आईब्रोज पर लगाकर हल्के से मालिश करनी है। उसके बाद आप इसे अपने आंखों की पलकों पर भी लगा सकते हैं, जिससे आपके आंखों की पलकें भी लंबी, घने और खूबसूरत हो जाएंगी। इसका इस्तेमाल आप रोजाना कर सकते हैं, बहुत ही ज्यादा इफेक्टिव है। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज इसे लाइक और शेयर जरूर करें। साथ ही मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में।